साथियों, स्वागत है आप सबका हमारा प्यारा चैनल A K physics classes में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि jharkhand के अंदर मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पर कहा जा रहा है कि सेमेस्टर 1 में एडमिशन होगी, आप लोग की सेमेस्टर 1 में एडमिशन होगी। और ये भी कहा जा रहा है कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी था हमारे पास उसके अनुसार से होगी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार से, ठीक है, पॉलिसी के 2020 के अनुसार से आप लोग का कोर्सेज होंगे। जैसे आप लोग पहले हुआ करता था ग्रेजुएशन 3 साल का, हम लोग पढ़े थे 3 साल का, उस समय अब क्या होगी, ग्रेजुएशन 4 साल का हुआ करेंगे। और इन 4 साल में आप लोग को हर एक साल का सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसका मतलब हर एक साल आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा। मतलब हर एक साल अगर आप ड्रॉप ले लिए हैं तो उसको फिर से कभी कंटिन्यू कर सकते हैं। इस तरह की यहाँ पर क्लाउज को जोड़ा गया था। आप लोग जानते होंगे 2020 में जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाया गया था हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा, उन्होंने कहे थे कि 2022 में जब कोरोना खत्म हो जाएगा तब 2022 से इसको हम लागू करेंगे। और jharkhand के अंदर दो यूनिवर्सिटी में, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग और विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी हजारीबाग, इन दोनों <coughs> सॉरी धनबाद, ठीक है, इन दोनों यूनिवर्सिटी में इसी तर्ज पर एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है, तो हम आज के इस लेक्चर में समझने वाले हैं कि क्या क्या संभावनाएं हो सकती हैं जो कि हमको ये प्रॉब्लम हो सकता है इस यूनिवर्सिटी में, हम लोग को क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, कि हमारे पास हमारे लाइफ में और भी क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है अगर हम ग्रेजुएशन करेंगे तो, और हम एडमिशन कैसे लेंगे, सिलेबस क्या होगा। इसके अलावा हम डिटेल में जानकारी लेने वाले हैं कि सिलेबस के अलावा 4 साल का जो हो गया उसमें 1 साल का कौन सा सिलेबस आएगा। ठीक है, फिर हम जानने वाले हैं कि क्या ये करना बहुत ज़रूरी है। और इसमें आपका जो सर्टिफिकेट मिलेगा उसमें जस्ट और जस्ट ग्रेजुएट लिखा रहेगा, इसमें आपके लिए कुछ भी दूसरा सब्जेक्ट लिखा हुआ नहीं रहेगा। जैसे पहले BA, BSc, BCom है ना, इस टाइप से चीज़ें जो होती थी वो सारा हट चुका है। ठीक है, इसके बाद अब अगर आप PG करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट जिसको हम लोग कहते थे MA, MSc, MCom, तो वो सब भी खत्म हो चुका है। और यहाँ पर अब PG जो है सो 1 साल का बन चुका है। ठीक है, सो हम आज बात करने वाले हैं कि कौन सा प्रॉब्लम आ सकता है। ठीक है, सो बने रहिए वीडियो को अंत तक। स्वागत है आप सबका, हम फिर से करते हैं। मेरा नाम अरविंद कुमार और मैं A K physics classes में आप लोग का स्वागत करता हूँ। सो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहली प्रॉब्लम जो आएगी आप लोग को एडमिशन लेते समय, सबसे पहली प्रॉब्लम आप लोग के एडमिशन लेते समय आती होगी कि कौन सा सब्जेक्ट को सेलेक्ट किया जाए, है ना। Because many of you are you want to do what to say, आप सब लोग मैक्सिमम लोग जानते हैं कि कंपटीशन में ही दुनिया है और आप लोग जानते हैं गवर्नमेंट जॉब को क्वालिफाई करना है, जिसमें से आप लोग का मैक्सिमम लोग का चांस होगा SSC में, कुछ लोग का चांस होगा बैंक में, रेस्ट ऑफ देम का चांस होगा बीपीएससी, है ना, इसके अलावा जेपीएससी और सबसे बड़ा यूपीएससी, राइट। सो इन सब की तैयारी करनी है अगर आपको, तो क्या आप लोग को साइंस में एडमिशन लेना चाहिए, साइंस वाले पोर्शन को ही आपको सेलेक्ट करना चाहिए, या कुछ लोग जो अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, जो अपना स्टडी करना चाहते हैं, वो अगर डॉक्टरेट की पढ़ाई किए थे, डॉक्टर बनने की कोशिश किए थे, नीट का एग्ज़ाम दिए थे लेकिन नहीं हो पाया, किसी तरह नीट में सिलेक्शन नहीं हो पाया, तो आप लोग सोच रहे हैं कि हम ऐसा करते हैं बीएससी कर लेते हैं जूलॉजी के साथ, इसके साथ में जो सो एमएलटी करके एक कोर्स होता है उसको कर लेते हैं, तो हम लोग जो सो एटलीस्ट कुछ जांच करने के लिए जान जाएंगे, तो उनके लिए ये एक ऑप्शन आ सकता है। तीसरा, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम इतना दिए होंगे, बहुत तैयारी किए होंगे, लेकिन जो है सो उन लोग दे नहीं पाए होंगे। देने के बाद भी अगर एग्ज़ाम हो चुका होगा तो आप लोग को जो है सो प्रॉब्लम हुई होगी एडमिशन लेते समय मनी प्रॉब्लम का, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा देखा जाता है, ठीक है ना। So money problem is the biggest problem, है ना। तो मनी प्रॉब्लम के कारण से आप लोग जो है यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले नहीं पाए, आपका कोई कॉलेज में हुआ भी होगा तो आईआईटीज में एडमिशन आप लोगों ने नहीं ले पाया। तो इसके लिए हम यहाँ पर आप लोग को बताने वाले हैं कि क्या आप लोग का सपना होना चाहिए, ठीक है, और आप लोग कौन कौन सा स्ट्रीम को सेलेक्ट करेंगे। स्ट्रीम तो यहाँ ख़त्म हो चुका, सब्जेक्ट बचा है, तो आप लोग कौन कौन सा सब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जब आप एसएससी की तैयारी करना चाहते हैं, बैंक की तैयारी करना है, और एसएससी मतलब यूपीएससी, जेपीएससी, बीपीएससी, एनीथिंग जो स्टेट पीसीएस की तैयारी करना चाहते हैं, तो इसमें आप लोगों को कोई भी सब्जेक्ट फिक्स नहीं रहता है। ये नहीं रहता है कि बायोलॉजी आप पढ़ें तभी एग्जाम दे सकते हैं, ये नहीं रहता कि आप ये पढ़ें तो ही एग्जाम दे सकते हैं। तो हम आप लोग को इतना कहेंगे कि इनमें आप लोग जनरल सब्जेक्ट को ही ले लीजिए, ठीक है, जनरल सब्जेक्ट ले लीजिए जो आपको पसंद है। जनरल सब्जेक्ट का मीन्स है कि हम बात कर रहे हैं आप लोग को जो हमारे पास इकोनॉमिक्स है, economics is a higher subject, not a general subject. Economics, geography, polity and Hindi, English आप लोग ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। संस्कृत भी कुछ लोग चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं, आप झारखंड से हैं तो जिस जिस यूनिवर्सिटी में ये फैसिलिटी है वहाँ पर ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि चूँकि हमने जो है डॉक्टर का सपना था, मेडिकल लाइन में जाना चाहते थे लेकिन हम नहीं जा पाए, तो उसके लिए हमारे पास प्यारे साथियों एक उपाय है कि आप लोग जूलॉजी ऑनर्स लीजिए। जूलॉजी के साथ आप लोग जो है सो ले लीजिए केमिस्ट्री को, ठीक है। जूलॉजी के साथ आप लोग केमिस्ट्री को ले लीजिए, ठीक है ना। क्यों हम केमिस्ट्री बोल रहे हैं, आप लोग बॉटनी क्यों नहीं बोल रहे हैं? Because अभी जो लैब असिस्टेंट का फॉर्म आया हुआ, आपका भविष्य को देखते हुए लैब असिस्टेंट का जो फॉर्म आया हुआ है झारखंड में सरकार के अंदर, झारखंड गवर्नमेंट के अंदर, उसमें जूलॉजी के साथ जूलॉजी के साथ जो है सो कोई दूसरा subject rather than biology chemistry मांगा गया है, ठीक है। सो ये आप लोग ले लीजिए। अगर आपका केमिस्ट्री ठीक नहीं है तो आप जो है सो बॉटनी ले सकते हैं। अगर आपका बॉटनी ठीक नहीं, आप अगर चाहते हैं हिस्ट्री पढ़ना तो हिस्ट्री भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये सिचुएशन ऐसा है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार से कोई भी सब्जेक्ट पर प्रतिबंध लगाया नहीं गया है, ठीक है। कोई भी सब्जेक्ट पर प्रतिबंध लगाया नहीं गया है कि आप स्टूडेंट हैं तो आप यही सब्जेक्ट लीजिएगा, आप ये हैं तो आप यही सब्जेक्ट लीजिएगा, नथिंग, कोई प्रतिबंध लगाया नहीं गया है स्टूडेंट्स। सो हम आज यहाँ पर बताने वाले हैं, ठीक है। तो पहला चीज़ तो हमारा ये कंप्लीट हो गया जो कि हमने बताया कि सब्जेक्ट किस तरह सेलेक्ट करना है। अच्छा बच्चे, जो जो इंजीनियरिंग करना चाहते थे उनके लिए एक और चांस है आपके लिए IITs में जाने का और अपना सपना को पूरा करने का। जैसे कि आप लोगों को पता होगा आज 7th of अगस्त के दिन जो है सो एक <clears throat> small satellite launch vehicle तैयार किया गया इसरो के द्वारा, जो इस तरह काम करता है कि आप सोच नहीं सकते हैं, इतना कम कॉस्ट में बन जाता है और स्मॉल सैटेलाइट को स्पेस में भेजने का काम करता है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि नहीं इंजीनियरिंग फील्ड में हम जाएं तो उसके लिए आपको हम आपको सजेस्ट करेंगे आप लोग फिजिक्स ऑनर्स लीजिए, ठीक है। और फिजिक्स ऑनर्स को लेकर के आप लोग IIT jam का तैयारी कीजिए, ठीक है। हालांकि आप लोग जो है सो जब तक आपका ऑनर्स पेपर अभी चलेगा तब तक 2 साल तक आप लोग IITs का भी तैयारी कर सकते हैं, नीट जेईई मेंस का भी तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन आप लोग चूँकि ये जब आपका IIT JEE नहीं हो सकता है तो जैम का तैयारी कीजिए। जैम के बाद आप लोग MSc में जा सकते हैं किसी भी IIT college में, ठीक है। और IIT college में जाने के बाद आपको पता है कि अगर आप MSc वहाँ से किए, डॉक्टरेट कर लेने के बाद आप लोग आसानी से किसी भी इंस्टीट्यूशन में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन जैसे इसरो हो गया, DRDO हो गया, बार्क हो गया, कहीं भी आप सिलेक्शन कर सकते हैं, उसका अपना जो एग्जाम होता है उसको क्वालिफाई करके, ठीक है। तीसरा <clears throat> student, अगर आप 1 ईयर कंप्लीट करते हैं, अगर आप देखिए बहुत ज़्यादा पैसे की प्रॉब्लम होती है, आपको पता होगा फिजिक्स का जो अभी बहुत बेहतरीन टीचर है फिजिक्स वाला सर अलख पांडे सर, उनको पता होगा मनी प्रॉब्लम के कारण से, वो तो मनी प्रॉब्लम नहीं, उनको जो भी था प्रॉब्लम, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट मनी प्रॉब्लम के कारण से अपने आप को पढ़ाई से दूर कर लेते हैं। तो कहा जाता है अगर आप 1 साल तक पढ़ें और मनी प्रॉब्लम आपका आ गया, पैसे नहीं है, इस स्थिति में पहुंच चुके हैं कि आपको पढ़ाई छोड़ना पड़ रहा है, तो आप जब पढ़ाई यहाँ पर छोड़ भी दीजिएगा तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, ठीक है। आपको क्या मिलेगा सर? आपको मिलेगा एक सर्टिफिकेट जो कि ग्रेजुएट सर्टिफिकेट रहेगा, आप लोग को ग्रेजुएट सर्टिफिकेट रहेगा, ठीक है। अगर आप 2 ईयर तक कर लेते हैं, दूसरा साल के लिए आप लोग को जो मिलेगा बच्चों, दूसरा साल के लिए आप लोग को मिलेगा डिप्लोमा, ग्रेजुएट डिप्लोमा, ठीक है। 3 ईयर के लिए आप लोगों को क्या मिलेगा, देखिए ध्यान से, 3 ईयर के लिए आप लोगों को ग्रेजुएट डिग्री मिलेगा, ग्रेजुएट डिग्री मिलेगा। और अगर आप ये जो भी ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम देना चाहते हैं, जैसे CGL हो गया, CDS हो गया, IIT JEE sorry ये हमारे पास जो है सो PPSC, JPSC, UPSC इस तरह के एग्जामिनेशन जो होते हैं, अगर आप ग्रेजुएट लेवल का कोई भी एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको ये वाला पढ़ाई यहाँ तक करना है। फर्दर अगर आप और भी चाहते हैं पढ़ने तो एक साल और आपको ग्रेजुएशन पूरा करना पड़ेगा। उसमें आप अगर चौथा साल कंप्लीट कर लेते हैं 4 ईयर के लिए, ओनली फोर्थ ईयर के लिए आप लोग को जो मिलेगा वो ग्रेजुएट रिसर्च नाम का सर्टिफिकेट आप लोग को मिलेगा। सो 4 साल का 4 सर्टिफिकेट आप लोग को मिलेगा। आप लोग के लिए फ़ायदेमंद है कि 3 साल आप लोग को कंप्लीट कर लेना चाहिए। आफ्टर that इसके बाद हम बात करने वाले हैं स्टूडेंट, जब आप एमए में जाइएगा, एमए तो आजकल के हिसाब से था तो उसको हम लोग जो है सो फिनिश अप कर सकते हैं, तो एमए नहीं हम बोल रहे हैं, जब भी आप लोग कहाँ जाइएगा, पीजी में जाइएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन में जाइएगा, तो अगर आप 4th year वाला कोर्स किए हुए हैं, 4 ईयर कोर्स वाला, तो आपका जो है 1 ईयर का ओनली पीजी होगा। पीजी होगा कितने साल का बच्चों, सिर्फ 1 ईयर का। अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं ओनली 3 ईयर का, तो आपको पीजी यहाँ पर करना पड़ेगा 2 ईयर का। सो इस तरीके से अगर हम एज्यूम करके देखें सिलेबस को, तो बच्चों सिलेबस जो होगा आपका सेमेस्टर 1 से लेकर के आप तो सेमेस्टर 8 हो जाएंगे, तो उसके बीच में सिलेबस जो होगा वो अभी जो बीएससी का सिलेबस है वो तो रहेगा ही, उसके अलावा सिलेबस आप लोग का रहेगा यहाँ पर एमएससी का फर्स्ट ईयर का कुछ सिलेबस को बीएससी के लास्ट वाला जो ईयर है, बीए का लास्ट वाला ईयर जो है ग्रेजुएशन का, उसमें जोड़ा जाएगा। ठीक है, सो ऐसा हमको एज्यूम करके लगता है। हालांकि जब यूनिवर्सिटी सिलेबस रिलीज करेगी तो हम आपको फिर से एक वीडियो बना करके सिलेबस एनालिसिस कर देंगे। ठीक है, हालांकि हम इतना ही कहना चाहते हैं जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आया है बच्चों सिलेबस चेंज होगा, सिलेबस चेंज होगा तो एग्जामिनेशन में प्रॉब्लम आएगी। सो एग्जामिनेशन में प्रॉब्लम आएगी तो उनके लिए तैयारी करना पड़ेगा आप लोग को, ठीक है ना। और इसमें इतना ध्यान में रखिएगा, कभी अगर प्रमोट कर गए तो आपका डिग्री रुक जाएगा। हमेशा यही प्रॉब्लम बता रहे हैं, जो बिगेस्ट प्रॉब्लम है यहाँ पर वो यही है कि अगर आप प्रमोट कर गए, एक साल प्रमोट कर गए, तो जब तक आप ये पूरा नहीं करते तब तक आप दूसरे साल का डिग्री ले पाएंगे ही नहीं। ऐसा फील होगा, ऐसा आप लोग को पता चलेगा जब यूनिवर्सिटी से क्वेश्चंस, यूनिवर्सिटी से सिलेबस पूरा आएगी तो। सो this ये हम लोग समझ रहे हैं स्टूडेंट्स, यही प्रॉब्लम आप लोग का। तो मिनिमम 3 ईयर तक आप लोग को कंटिन्यूस पढ़ना है बिना किसी फेल प्रमोट हुए। ठीक है, आप लोग का जो भी कंस्टिट्यूएंट कॉलेज है, एफिलिएटेड कॉलेज है, उनसे आप लोग को पढ़ाई करनी है। ठीक है, सो ऐसा हम समझते हैं कि ये आप लोग जो है सो पढ़ाई करेंगे। और अगर आप फिजिक्स ऑनर्स लेते हैं बच्चों, तो फिजिक्स के साथ कोशिश कीजिए मैथ्स लेने का। ठीक है, ये 2 सब्जेक्ट मिनिमम है जो कि आपको लेना है। इसके अलावा भी अगर आप कोई सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, अगर यूनिवर्सिटी के तरफ से ऑर्डर आता है तो। ओके, सो मैथ और फिजिक्स आप लोग जरूर लीजिए फिजिक्स के साथ। और ट्यूशन के लिए ट्यूशन के लिए आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं मुझे, जो कि मेरा नंबर है यहाँ पर, ठीक है। इस नंबर पर हम ऑनलाइन ट्यूशन लेते हैं वाया जूम ऐप, ठीक है। जूम ऐप से हम अपना ट्यूशन लेते हैं, नोट्स वगैरह सारा चीज़ प्रोवाइड किया जाता है आप लोग को, न्यूमेरिकल्स भी बताया जाएगा आप लोग को, चूँकि आप लोग जो सभी तैयारी करने वाले बंदे हैं तो आप लोग को न्यूमेरिकल्स भी बताया जाएगा। और चौथा चीज़, फ़ी जो है ट्यूशन का फ़ी, वो एक पेपर का सिर्फ और सिर्फ 625 रुपीज़ है। इससे ज़्यादा लोवेस्ट कॉस्ट में अफोर्डेबल नहीं हो पाता है स्टूडेंट्स, क्योंकि अपना भी जीवन चलना चाहिए और आपका भी बचत होना चाहिए, यही हमारा मानना है। और शिक्षा को उतना महंगा करना मेरा लक्ष्य बिल्कुल नहीं है। शिक्षा सस्ता हो, शिक्षा सबके यहाँ हो, यही हम चाहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।